नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं पर्वतिहार टोटके कहते हैं घर में पेड़ लगाने से हर्याली आती है और घर में रहने वाले लोगों का स्वास्त अच्छा रहता है लेकिन क्या आपको पता है वास्तु किनुसा और कुछ पौधे बहुत सुभ होते हैं और घर में लगाते ही आपको भागे का साथ आपको मिलने लगता है बरकत चली आती है और उनमें से पहला पौधा है अनार का पौधा है कहा जाता है जिस घर के मुख्य दर्वाजे के ठीक सामने बाहर में अनार का पौधा हो ऐसे ब्यक्ति का स्वास्त भी अच्छा होता है और करजों से मुख्ति मिल जाती है घर में सम्रिद्धी आती है हल्दी का पौधा अगर हल्दी का पौधा आप अपने घर के गमले में भी लगाते हैं तो नेगेटिव इनर्जी आपको प्रिसान नहीं करती और हल्दी में अगर फूल आ जाए तो इसका मतलब है कि आपके जीवन में खुशाली अब बस आने वाली है अपरा जीता जिसको हम कृष्ण कानता भी कहते हैं नीले रंग का पुस्प लगता है और इस पुस्प को भगवान स्री हरी ही नहीं बलकि भगवान स्री कृष्ण सिप जी और गनेज जी मादुरुगा को भी अतीप्री है लाल रंग का गुलाब का पुस्प आप कभी भी कही भी लगा सकते हैं लेकिन माना जाता है घर के अंदर लाल रंग पुष्प नहीं लगाने चाहिए घर से बाहर आप छत पे बालकनी में यह खुले अस्तान पे लगा कि नारेल का पेड़ उचा भी हो जाए तो वास्तु दोस्त ना लगे तो समझ के लगाएंगे अब हम अगर एक खास पौधे की बात करें तो वह है आकड़े का पौधा जो भगवान गनेज जी का पौधा भी कहते हैं और सिप जी को अतीप्री है इस पौधे को अपने घर से म मालक्षमी का सुरूप मांते हैं हर किसी के घरांगन में है कहते हैं घर पर मुसीबत आती है तो पहले तुलसी चाती है कहने का तात पर अपने उपर ले लेती है आपके आने वाली मुसीबत को और कम कर देती है तो नुकसान कम होता है तुलसी के पौधे हमें से अपने घर क उत्तर पूरव में लगा है नीम का पौधा वैसे तो आपको पता है कि घर के आसपास आम का प्रेड होना अच्छा नहीं माना जाता बच्चों पर बुरा असर पड़ता है और आप नीम का पौधा लगाते हैं तो अच्छा है साथ ही अगर आउले की पौधे की बात करें तो ये भी अच्छा माना जाता है और अउले का पौधा घर में अपने छट पे भी लगा सकते हैं विमारियां परिसान नहीं करती गेंदे का पुस्प ब्रिस्पती को मजबूत करता है आपके घर में अगर गेंदे का पुस्प है तो गुरू भी बहतर होगा और वैवाहिक जी जोंगे और पैसा भी ठीकेगा अगर असो का पौधा आपने लगा लिया है तो अब यह है पीपल का पौधा घर में ना तो लगाएं पूजा करने के लिए गमले में भी ना लगाएं पीपल और बरगत का पेड़ भूल कर भी मत लगाईए अब पास की किसी मंदिर में लग आसकते हैं अगर आपके घर में है तो अम्रूत का पौधा इसको भी घर में मत लगा ये गा फ़लदार पौधे ना तो घर में लगाना चाहिए और नहीं फलदार पौधे का पेड़ का लकड़ी होता है उसका यूज कर ना संतान तरक्की नहीं करेगी और केक्टेस तो भू क्वेने ने लाइंगा अब बोन्साही का मतलब होता है इसको बहुना कर देना इस कि बढ़ने के गतिः को कम कर देना तो ऐसे मतला ही घर के लोगों के प्रगतिमें तरक्की में रुकावट खाई हैं और इसके साथ ही मिली का पार भाद आर घर के आसपास भी है तो उसको हटाने का व्यवस्था करवाईए क्योंकि इमली के पेर पर बुड़ी अत्माओं का वास होता है इसलिए इस बात का ध्यान रखिए अब यह है इसको कहते हैं महंदी का पौधा क्या आपको पता है महंदी का पौधा भी अच्छा नहीं माना जाता वास्तू के उठाकर साइड पढ़ा हुआ है सुखाव अपूल बुके है पढ़ा हुआ है उसको पढ़ावा मत रहने दे उसको तुरंद घर से बाहर निकाले क्योंकि यह घर की नकात मक्ता को बढ़ा देता है कपास का पौधा कहते हैं इस घर जिस भी घर में या घर के आसपास होता है वहां असुपता जादा होती है निके डिपटी जादा होती है परिशनिया जादा होती है बर्गत का पौधा का चाया भी आपके घर पड़ना पड़े ऐसी वेबस्ता करें वह ना जीवन में मुश्किलें बढ़ जाएगी और फिर आप हात मलते रह जाएंगे अब यह है आ हमादे